जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। एक और इम्पोर्टेंट मैच प्रीव्यू में आपके साथ हाजिर हैं। तो <clears throat> हुई तो AUSTRALIA VS NEW ZEALAND match number 27 Dharamshala में <clears throat> सॉरी ये मैच है। तो ये ट्रांस टेस्मैन जो राइवलरी है इनकी, क्योंकि नेबरिंग कंट्रीज़ हैं और न्यूजीलैंड आपको पता है टॉप ऑफ द टेबल भी रहा है और बहुत कमाल का जा रहा है। आठ पॉइंट्स हैं उनके, एक इंडिया से मैच आ रहे हैं और ये धर्मशाला में मैच है। और वर्ल्ड कप्स में न्यूजीलैंड से अहेड है हमेशा ऑस्ट्रेलिया। ग्यारह मैचेस हुए हैं इनके और आठ मैच जीत चुका है ऑस्ट्रेलिया, तीन कहते तीन मैच जीत चुका है न्यूजीलैंड। और न्यूजीलैंड इसमें बहुत ज़्यादा कमाल की परफॉर्मेंसेस दे रहे हैं, लेकिन न्यूजीलैंड का हारना पाकिस्तान के लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकता है। न्यूजीलैंड हारे या ऑस्ट्रेलिया हारे, क्योंकि दोनों टॉप फोर में हैं, पाकिस्तान के लिए इंपॉर्टेंट होगा। और ट्रेविस हेड सुना है जी वापस आ गए हैं, तो मिचेल मार्श शायद नंबर थ्री पे खेलेंगे और स्टीव स्मिथ चार पे आएंगे। तो ऑस्ट्रेलिया भी बहुत फॉर्म में आ चुका है, मैक्सवेल ने हंड्रेड बनाया पिछले मैच में, इनका जो हिटर हैं वो भी आ गए हैं और, और दूसरे भी मिचेल स्टार्क, पैट कमिंस, हेजलवुड भी अच्छी फॉर्म में लग रहे हैं। तो धर्मशाला में आपको पता है बैटिंग फर्स्ट किया था न्यूजीलैंड, वहाँ पे एक मैच जो है हार चुका है। तो मे भी क्या होता है। और न्यूजीलैंड की तरफ से डैरल मिचेल ने हंड्रेड बनाया था, वहाँ से जो है डेवन कॉनवे और विल यंग भी अच्छी फॉर्म में है, रचिन रविंद्रा भी बहुत अच्छी फॉर्म में है। तो मैट हेनरी उनके बॉलर जो हैं वो भी, मैट हेनरी, ट्रेंट बोल्ट और मिचेल सेंटनर वगैरह ये भी काफ़ी अच्छी फॉर्म में नज़र आते हैं। तो देखा जाए तो दोनों की तकरीबन मजबूत टीमें हैं दोनों ही, और बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा दोनों के लिए पॉइंट्स लेना। न्यूजीलैंड के लिए एक स्टेप फर्दर हो जाएंगे सेमीफाइनल की तरफ। तो ऑस्ट्रेलिया जो है वो डू और डाई है, अगर एक मैच और हारते हैं तो शायद वो इम्पॉसिबल हो जाए उनके लिए, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का भी इंग्लैंड के साथ भी रहता है और इंग्लैंड का भी इंडिया के साथ भी रहता है। तो देखें क्या बनता है। मैच जो है दस बजे सुबह स्टार्ट होगा पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक और ये डे मैच है। डे मैच में आपको पता है बाउंड्रीज भी लगती हैं, स्कोर भी लगता है। मे बी क्या बनता है दोनों टीम्स का, क्योंकि ये दोनों टॉप फोर में हैं। और पिक जो मेन प्लेयर्स टू वॉच मैं कहूँगा, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से डेविड वार्नर बहुत अच्छी फॉर्म में, back to back century score करके आ रहे हैं। और न्यूजीलैंड के अच्छा परफॉर्म करते हैं, उन्हें देखना होगा। उसका ट्रेविस हेड जो कम बैक कर रहे हैं दो, और स्टीवन स्मिथ को सत्तर पे आउट हो गए थे। न्यूजीलैंड की तरफ से रचिन रविंद्रा, डेवन कॉनवे और डेरल मिचल, ये तीन हैं। और बॉलिंग भी पैरेलल है इनकी मतलब है दोनों ही बराबर लग रहे हैं। स्टार्क कमिंस हेजलवुड और वहाँ से हेनरी फर्ग्यूसन और ट्रेंट बोल्ट। तो देखें क्या बनता है। मेरा जो वोट है वो जाएगा न्यूजीलैंड के तरफ़ के मे बी न्यूजीलैंड जीते। सिक्सटी फोर्टी है, फोर्टी परसेंट ऑस्ट्रेलिया का भी चांस है। तो देखें क्या बनता है आज का मैच का। तो आपको इंशाल्लाह उसका लाइव कवरेज भी देंगे इंशाल्लाह और मैच के इंसाइट्स भी देंगे। पाकिस्तान ने तो दिल तोड़ दिया तो अभी वर्ल्ड कप तो कवर करना है। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट मैच में। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।